तो गाइज़ अगर आपके पास Redmi का फ़ोन है, पोको का फ़ोन है या तो फिर आ, किसी और अदर्स कंपनी का फ़ोन है तो आपका जो फ़ोन है दोस्तों उसमें आपको ऑटोमेटिकली रिस्टार्ट करके प्रॉब्लम आता है। आपका जो फ़ोन है वो ऑटोमेटिकली रिस्टार्ट हो जाता है, आप बिल्कुल भी रिस्टार्ट नहीं करते हैं फिर भी आपका जो फ़ोन है वो ऑटोमेटिकली रिस्टार्ट हो जाता है। तो गाइज़ आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने वाला हूँ कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। और दोस्तों अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए दोस्तों, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आप अगर आपका फ़ोन जो है बार बार रिसेंट हो रहा है तो यहाँ पे आपको जो है सबसे पहले अपने फ़ोन में दोस्तों आपके फ़ोन में जो सेटिंग का एप्लीकेशन है उसको आपको लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद आपको एप्लीकेशन इंफॉर्मेशन पे क्लिक करना है। एप्लीकेशन इंफॉर्मेशन पे क्लिक करने के बाद आपको स्टोरेज पे जाना है और इसका डाटा जो है वो क्लियर कर लेना है। क्लियर डाटा करने के बाद दोस्तों आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाती है। बट अगर नहीं हो रही है तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अब आपको जो है दोस्तों अपने फ़ोन में जो एम आई यू आई का अपडेट आता है उसके लिए आपको वेट कर लेना है। आपको यहाँ पे एम आई यू आई वर्जन को अपडेट करते रहना है। अगर आपके फ़ोन में आया है ये वाला ऑप्शन तो आप उसको अपडेट करते रहिए, समय के साथ उसको अपडेट करते रहिए ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए। तो आप यहाँ से अपडेट कर सकते हैं। बट अगर दोस्तों अगर आपके फ़ोन में ये अपडेट नहीं आया है तो यहाँ पे आप जो है थोड़े दिन वेट करिए। आप थोड़े दिन वेट करेंगे तो आपके भी फ़ोन में ये जो अपडेट है वो आ जाएगा। और दोस्तों अगर आपको बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, आपका फ़ोन जो है वो बार बार रिस्टार्ट हो रहा है, तो हो सकता है बैटरी में आपको प्रॉब्लम आ रही हो, तो यहाँ पे आप जो है अपने फ़ोन को जो सर्विस अपने फ़ोन को सर्विस सेंटर ले जा सकते हैं। वहाँ पे दोस्तों आपके फ़ोन का जो बैटरी में प्रॉब्लम आ रही है वो प्रॉब्लम सारी की सारी सॉल्व हो जाएगी। अब ये हार्डवेयर प्रॉब्लम है दोस्तों, इसलिए मैं मैं आपको कोई भी सेटिंग करके नहीं दिखा रहा हूँ। तो इस तरीके से आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे दोस्तों। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।